नमस्कार साथियों, UPSC करंट अफेयर्स प्रोग्राम में आप सबका स्वागत है। मेरा नाम दीपांश है और इस वक्त की update UNESCO Asia Pacific award से जुड़ी है। साथियों, सांस्कृतिक विरासत संरक्षण के लिए हाल ही में यूनेस्को द्वारा मुंबई के Byculla Railway Station को पुरस्कार दिया गया है। भायखला स्टेशन के लिए यूनेस्को का एशिया प्रशांत सांस्कृतिक विरासत पुरस्कार केंद्रीय रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव को प्रदान किया गया। दोस्तों, Byculla Railway Station को Asia Pacific cultural heritage conservation award of merit दिया गया है। एक सौ उनहत्तर साल पुराना Byculla Railway Station एशिया का सबसे पुराना रेलवे स्टेशन है जो अभी भी कार्यरत है। इस पुरस्कार के लिए एशिया प्रशांत क्षेत्र के भारत, चीन, ईरान समेत कुल छह देशों के तेरह प्रोजेक्ट्स दावेदार थे। Byculla Railway Station के अलावा छत्रपति शिवाजी महाराज वास्तु संग्रहालय मुंबई, गोलकोंडा के स्टेपवेल्स और डोमकोंडा किला को भी विभिन्न श्रेणियों में यह पुरस्कार दिया जा चुका है। आपको बता दें कि 16 अप्रैल अठारह सौ तिरपन को जब पहली ट्रेन चली थी तब विक्टोरिया टर्मिनस के बाद भायखला ही प्रमुख स्टेशन था, क्योंकि यह स्टेशन ब्रिटिश घोड़ों के अस्तबल के करीब था। सांस्कृतिक धरोहरों के संरक्षण के लिए UNESCO Asia-Pacific Awards की घोषणा वर्ष 2000 में की गई थी। यह पुरस्कार उन व्यक्तियों या संस्थाओं को दिया जाता है जिन्होंने ऐतिहासिक धरोहरों को सफलतापूर्वक पुनर्निर्मित और संरक्षित किया या इसमें योगदान दिया है। UNESCO Asia-Pacific Awards का मुख्य उद्देश्य ऐतिहासिक धरोहरों के संरक्षण के लिए प्रेरित करना है। गौरतलब है कि यूनेस्को की स्थापना 1945 में की गई थी। इसका मुख्यालय पेरिस में स्थित है। यूनेस्को का मुख्य कार्य शिक्षा, प्रकृति, समाज विज्ञान, संस्कृति और संचार के माध्यम से अंतर्राष्ट्रीय शांति और समझ को बढ़ावा देना है।
हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.